Hello friends, welcome back. आज के लेक्चर में मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा non conservative forces. Conservative forces की हमने बात कर ली थी, ग्रेविटेशनल फोर्स, स्प्रिंग फोर्स, ये कंजर्वेटिव फोर्स है। नहीं पढ़ा है तो फिर लास्ट लेक्चर देख लेना। आज मैं पढ़ाऊंगा नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस क्या होता है। पहला पॉइंट मैंने लिखा है, these forces of which work done is always dissipate and energy always decreases from the system. और दूसरा है कि नॉन कंजर्वेटिव फील्ड में हम पोटेंशियल एनर्जी को बारे में कोई बात नहीं करते। क्या है ये दो पॉइंट्स, वो समझने के लिए पहले हमने लिया कि एक एग्जाम्पल। इस एग्जाम्पल में हमने लिया है एक ब्लॉक जो कि किसी रफ सरफेस पे रखा है और ये सरफेस का कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है म्यू। इसको हम कोई एक्सटर्नल फोर्स एफ लगा के इसको मूव करना चाहते हैं from position A to B, और हम कंसिडर करते हैं ए टू बी जो डिस्प्लेसमेंट है वो है एस। ठीक है, हम क्या करते हैं अभी नॉन कंजर्वेटिव फोर्स समझने के लिए हमने यहाँ पे कुछ लिखा है, work done by friction force. Friction force ने कितना काम किया ये हमें फाइंड आउट करना है from A to B, from A to B and B to A and again from B to A. मतलब इस ब्लॉक को हम मूव करेंगे ए टू बी और फिर से इसको बी से ए पे लेके जाएंगे और हम बताएंगे कि वर्क डन फ्रिक्शन फोर्स का इस पे कितना है। तो चलिए हमने देखा कि टोटल वर्क डन यहाँ पे लिख लेते हैं, work done from A to B plus work done from B to A. So work done from A to B लिखने का तरीका ऐसा होता है, डब्ल्यू लिखते हैं और नीचे हम ए से एरो करके बी की तरफ लिखते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि work done from A to B. Okay, so हमने देखा कि जब हम ए टू बी इसे लेके जा रहे हैं वो सिचुएशन मैं यहाँ पे दिखाता हूँ तुम्हें। सो इसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ए से लेकर बी की तरफ, और हमें पता है फ्रिक्शन फोर्स हमेशा मोशन को अपोज करता है, तो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा यहाँ पे पीछे। मतलब फ्रिक्शन फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों का डायरेक्शन कैसा है, अपोजिट है। और हमने पढ़ा है कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट जब अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं तो वर्क डन कैसा होता है, निगेटिव होता है। सो हमने लिखा यहाँ पे work done from A to B is minus F S. F क्या है, फ्रिक्शन फोर्स, एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। माइनस क्या है, क्योंकि ये दोनों का डायरेक्शन कैसा है, अपोजिट है। ओके फाइन, हम B to A work done देखते हैं अभी। हम बी से लेकर इसको ए की तरफ लेके आएंगे, वो मैंने यहाँ पे लिखा है। सो हम इसको बी से ए की तरफ लेके जा रहे हैं, मतलब डिस्प्लेसमेंट होगा बी से लेकर ए की तरफ इस दिशा में। और हमें पता है कि फ्रिक्शन फोर्स अपोज करेगा, तो इसका मोशन अगर लेफ्ट में हो रहा है तो फ्रिक्शन फोर्स कहाँ लगेगा, राइट में। So during this journey from B to A again this force and displacement are in the opposite direction, इसलिए ये भी जब आएगा तो लिखेंगे हमने minus F S. So net work यहाँ से हमें मिला minus F S, that is minus two F S. So work done हमें जीरो नहीं मिला। Work done from A to B and B to A, इसको हम कहेंगे round the trip. Round the trip मतलब जहां से निकले थे वहां से फिर वापस लौट गए हम। So work done in the round the trip by friction force is non zero. और ड्यूरिंग दिस प्रोसेस एक कॉमन सेंस वाली बात भी है, नीचे अगर फ्रिक्शन होगा इस ब्लॉक और सरफेस में तो हीट रिलीज होगी, और जब बी टू ए इसे लेके जाएँगे तभी भी हीट रिलीज होगी। मतलब during this A to B and B to A journey heat दो बार रिलीज होगी। ए टू बी लेके जाओगे तभी रिलीज होगी, ऐसा तो नहीं होगा कि बी टू ए लेके जाओगे तो रिवर्स हो जाएगी, ठंडा हो जाएगा। हमेशा कोई भी डायरेक्शन में हम मूव करेंगे तो फ्रिक्शन क्या करेगा, एनर्जी का लॉस ही करेगा। इसलिए हमने लिखा है कि वर्क डन जब हम फ्रिक्शन फोर्स का लेंगे तो हमेशा क्या होगी, एनर्जी डिसिपेट होगी और सिस्टम से एनर्जी चली जाएगी। और इस प्रकार का जो वर्क डन होता है by any force, that is in this case friction force, जो एनर्जी को घटाता है सिस्टम में से, उस टाइप के फोर्सेस को हम कहते हैं non conservative force. Non conservative का साधारण मीनिंग क्या होता है कि कुछ एनर्जी वो स्टोर नहीं कर पाता या कुछ एनर्जी सिस्टम के अंदर ही नहीं रख पाता, वो सिस्टम से छोड़ देता है। सिस्टम मतलब ये ब्लॉक, ये सरफेस, ये हमारी सिस्टम है। अगर एनर्जी इसके अंदर ही रहती तो हम कहते कि ये कंजर्वेटिव है, लेकिन एनर्जी कुछ हीट के फॉर्म में चली गई, कुछ साउंड के फॉर्म में एनवायरनमेंट में चली गई, इसी के लिए जिसके कारण ऐसा हुआ उस फोर्स को कहेंगे हम नॉन कंजर्वेटिव फोर्स। और वो कौन सा फोर्स है non conservative force, that is friction force. Technically अगर इसे बोलेंगे तो राउंड द ट्रिप मतलब साइक्लिक प्रोसेस भी इसे कह सकते हैं। इसका मतलब ए टू बी और बी टू ए में जो फोर्स का वर्क डन जीरो नहीं होता वो फोर्स होते हैं non conservative force. To understand, to compare this, हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल बनाए हैं। ये एग्जाम्पल में देखो, कोई ब्लॉक है एम ऊपर रखा हुआ है, हमने थोड़ा ऊपर उठाया है, ए टू बी हम इस ब्लॉक को लेके जाते हैं और छोड़ देते हैं, और बी टू ए इसे उठाते हैं और हम पूछते हैं कि वर्क डन बताओ बाय ग्रेविटेशनल फोर्स। ये ज़रूरी होता है कि कौन से फोर्स का वर्क डन तुम देख रहे हो। तो यहाँ पे मैं पूछ रहा हूँ कि work done by gravitational force बताओ कितना है। तो हमने कहा कि A to B and B to A, A to B and B to A, total work done हमें बताओ। तो हमने कहा कि total work done from A to B plus B to A निकालते हैं। जब हम ए टू बी जा रहे थे, ग्रेविटी हमेशा नीचे लगती है और डिस्प्लेसमेंट ए टू बी वो भी नीचे, सो दोनों फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट दोनों कैसे है, सेम डायरेक्शन में, इसलिए हमने लिखा plus M G into H. उल्टा चलेंगे, जब इसको कोई दूसरा फोर्स बी से ए की तरफ लेके आएगा तो इसका डिस्प्लेसमेंट ऊपर होगा और ग्रेविटेशनल फोर्स का वर्क डन निकालना है वो हमेशा फोर्स नीचे लगता है, तो इन दिस केस वो क्या है, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे हमने लिखा माइनस एम जी एच और ये कट होके कितना आया, जीरो। मतलब राउंड द ट्रिप में जो फोर्स के कारण नेट वर्क डन जीरो होता है वो फोर्सेस होते हैं conservative forces. In this case gravitational force का राउंड ट्रिप वर्क डन आया है जीरो, इसलिए ग्रेविटेशनल फोर्स कैसा है, कौन से कैटेगरी का है, ये कंजर्वेटिव फोर्स कैटेगरी का है। इसका मतलब नेट वर्क डन अगर जीरो है मतलब सिस्टम के बाहर कुछ एनर्जी नहीं चली गई।
क्या हुआ, पोटेंशियल एनर्जी चेंज हो गई, वापस लेके गए, वही पोटेंशियल एनर्जी उसको फिर से मिल गई, तो एनर्जी जो चली गई थी वो वापस आ गई। वैसा होता है तो वो होता है कंजर्वेटिव फोर्स। फ्रिक्शन में वैसा नहीं हुआ, ए टू बी गए एनर्जी चली गई, बी टू ए गए उसमें भी एनर्जी चली गई, दो बार एनर्जी हमारी चली गई, इसलिए इसको हमने कहा था कि friction is non conservative force. हमने एक टेबल बना लिया ताकि हम कभी भी बाद में इसे पढ़ेंगे तो सिर्फ टेबल पढ़ने से ये पूरा कॉन्सेप्ट हमें समझ में आए। कंजर्वेटिव फोर्स और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स का कंपैरिजन। एग्जाम्पल पहला कंजर्वेटिव का ग्रेविटेशनल फोर्स, स्प्रिंग फोर्स भी होता है लेकिन एक एग्जाम्पल से हमने काम चला लिया। नॉन कंजर्वेटिव फोर्स का एग्जाम्पल फ्रिक्शन फोर्स। अच्छा, सेकंड पॉइंट क्या कंपेयर किया, कंजर्वेटिव फोर्स में कोई एनर्जी का लॉस नहीं होता है, नॉन कंजर्वेटिव में एनर्जी लॉस होता है। हमने देखा ना अभी हीट में जाती है लॉस, साउंड में एनर्जी लॉस होता है, वहाँ पे ऐसा कोई नहीं होता कंजर्वेटिव में। थर्ड पॉइंट हमने लिखा कि work done in cyclic process is zero, मतलब A to B and B to A हम लेके जाएँगे इस ब्लॉक को अगेंस्ट द ग्रेविटेशनल फोर्स, तो वर्क डन होगा उसका जीरो। वैसा नॉन कंजर्वेटिव फोर्स में फ्रिक्शन फोर्स में वो नॉन जीरो रहेगा, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा minus two F S answer आया जब हम ए टू बी और बी टू ए इसे लेके जा रहे थे। फिर थर्ड पॉइंट, लास्ट पॉइंट, हमने कहा कि कंजर्वेटिव फोर्स की जब हम बात करते हैं तब हम पोटेंशियल एनर्जी के साथ साथ उसकी चर्चा करते हैं। मतलब कंजर्वेटिव फोर्स और पोटेंशियल एनर्जी का कुछ ना कुछ नाता है, कुछ ना कुछ रिश्ता है। There is some relation between force, that is conservative force and potential energy. Non conservative force और पोटेंशियल एनर्जी इनका कोई नाता नहीं है, वो कोई रिलेटिव नहीं है, तो उनकी कोई ऐसी चर्चा नहीं होती है। So this is all about the difference between conservative force and non conservative force. Now let's say, now let's understand the relation in potential energy and the force. ये क्या चक्कर है, ठीक है। हम पोटेंशियल एनर्जी और फोर्स के बीच में कुछ एक रिलेशन बिल्ड करेंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। तो टू अंडरस्टैंड दिस हमने एक एग्जांपल यहाँ पे क्रिएट किया। काफ़ी सिंपल सा एग्जांपल है, कोई बच्चा भी समझ सकता है इसे। अभी एक बॉल है जो अभी ए पोजीशन पे रखा है और जब इसको हम छोड़ देंगे तो ये ग्राउंड को हिट करेगा तो उसकी पोजीशन हो जाएगी बी। सीधी सीधी बात। और जब ये ए पोजीशन में है तो मान लेते हैं इसकी पोटेंशियल एनर्जी हमने बताई by symbol U suffix A. U A is the potential energy of this ball at position A, simple. जब ये बॉल यहाँ नीचे गिरेगा तो हम इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी मेजर करेंगे उसको लिखेंगे यू बी। यू बी मतलब क्या है? Potential energy of this ball at position B. Okay, इसको लेके क्या करेंगे? आचार तो नहीं डालेंगे। So in the above example consider a ball under the influence of gravity. अच्छा, ग्रेविटी के अंदर ये नीचे आएगा, ओके, पता ही नहीं था हमें तो ये। तो हमने वो लिख लिया जो मैंने अभी बोला, U A is the potential energy at position A and U B is the potential energy at position B. Okay, तो पोटेंशियल एनर्जी और कंजर्वेटिव फोर्स का हमें रिलेशन लगाना है, ये हमारा पर्पज है। देखो तो क्या दिमाग हमने लगाया, क्या यहाँ पे तर्क लगाया हमने। देखो कि जब बॉल ए टू बी जा रहा है तो हमने इसका एनालिसिस क्या किया। जब बॉल ए से बी जाएगा तो उसकी जो यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी होगी, जनरली हमने बचपन में पढ़ा है पोटेंशियल एनर्जी, अगर ये एच हाइट में मानता हूँ तो ए पोजीशन पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, M G H. So M G H ये जो पोटेंशियल एनर्जी है, धीरे धीरे जब बॉल नीचे आ जाएगा वो जीरो हो जाएगी जब वो बी पे पहुंचेगा। मतलब पोटेंशियल एनर्जी ए से लेकर बी के तरफ जब जाएगा तब चेंज हो रही है। Yes, so we can say potential energy is changing when the ball is coming from A to B, and to be precise वो डिक्रीज हो रही है। ओके, ये समझ सकते हैं हम। और क्या हो, और क्या बोल सकते हैं हम? हमने कहा कि हमने देख के यहाँ पे कहा कि पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्ट हो रही है काइनेटिक एनर्जी में। ये जो ए के पास जो पोटेंशियल एनर्जी है वो जब चलने लगेगा, हमें पता है when the body is in motion उसके पास कौन सी एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी। सो यही पोटेंशियल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो रही है, काइनेटिक एनर्जी। हमने ये भी समझा, ओके। फिर हमने कहा कि ये ऑटोमेटिक तो नहीं होगा, कोई ना कोई रिस्पॉन्सिबल होगा इसकी पोटेंशियल एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी में चेंज करने के लिए। हमने कहा हाँ जी हुजूर, यहाँ पे gravitational force is responsible. So gravity is changing the potential energy of this particle at position A into the kinetic energy. So हमने कहा कि potential to kinetic energy change हो रहा है और कौन रिस्पॉन्सिबल है, ग्रेविटेशनल फोर्स रिस्पॉन्सिबल है। अच्छा, मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स, हम ऐसा कह सकते हैं क्या अभी कि gravitational force is doing the work in changing the potential energy of the ball. अगर यहाँ पे ग्रेविटी नहीं होती तो कोई गारंटी होती क्या ये बॉल नीचे आता? हमने कहा नहीं। So because of the gravity and because of the gravitational force ये बॉल की पोटेंशियल एनर्जी चेंज हो पाई। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ग्रेविटी ने इस, इसके ऊपर काम किया। सो ग्रेविटी ने वर्क डन किया और वर्क डन करके क्या किया, इसकी पोटेंशियल एनर्जी को चेंज किया। तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि ग्रेविटी के वर्क डन के कारण ही इस सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी क्या हो गई, चेंज हो गई, राइट। और ये जो ग्रेविटी का फोर्स है वो कैसा है, कंजर्वेटिव फोर्स है। सो कंजर्वेटिव फोर्स के अंदर हमने पोटेंशियल एनर्जी का रिलेशन निकाल दिया, राइट। सो अभी तक हमने वर्क का निकाला है, वर्क और एनर्जी का रिलेशन हमने निकाला है कि जितना काम करोगे उतनी पोटेंशियल एनर्जी इसकी चेंज हो जाएगी। अभी रास्ता बाकी है, हमें रिलेशन निकालना है फोर्स और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में। तो आगे बात को बढ़ाते हैं ना, इसको आगे कंटिन्यू करते हैं हम। हमें रिलेशन मिल गया ये delta W is equals to delta U, okay fine. हमें लेकिन पोटेंशियल एनर्जी और फोर्स के बीच में रिलेशन चाहिए। सो हमने और एक दूसरा एग्जांपल यहाँ पे कंसिडर किया। हम देखते हैं कि इस एग्जांपल में कोई बॉडी है जो ए पोजीशन में है, इसके ऊपर हम एफ फोर्स लगा रहे हैं अलोंग एक्स एक्सिस और बॉडी भी डिस्प्लेस हो रही है अलोंग एक्स एक्सिस। तो मान लेते हैं बॉडी को ए टू बी हम डिस्प्लेस करेंगे by application of force F. So throughout its journey हम कहते हैं कि इतना बड़ा कौन सॉल्व करे, हम कहते हैं कि थोड़ा सा जब ये पॉइंट और ये बॉडी यहाँ पे है, यहाँ से थोड़ी ही डिस्प्लेस हो गई, तो वो डिस्प्लेसमेंट हम कहेंगे डी एक्स।
ठीक है। और मुझे दूसरी चीज बतानी है कि जब किसी बॉडी के ऊपर हम फोर्स लगाते हैं तो उसका मोशन बढ़ता है, मोशन क्या होगा, इंक्रीज होगा, और इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या होगी, डिक्रीज। फिर से एक बार, जब किसी बॉडी मोशन में होगी तो उसकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी और पोटेंशियल एनर्जी कम होते हुए जाएगी। सो जब किसी बॉडी के ऊपर एफ फोर्स लगाओगे तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, बढ़ेगी, और पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, घटेगी। तो हम ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी की बात नहीं कर रहे, हम ज़्यादा पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे, right. So, so in the displacing the body by the small displacement dx, let du be the decrease in the potential energy of the system. इस सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो ऑब्वियसली हम ऐसा ही लिखेंगे ना, इसकी पोटेंशियल एनर्जी घटेगी, that is decrease in the potential energy. So ये du क्या लिखा है, अगर इसका डिस्प्लेसमेंट छोटा सा है, छोटू सा डिस्प्लेसमेंट dx है, तो छोटू सी ही पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, डिक्रीज होगी। ऐसा क्यों कर रहे हैं, ताकि हमें एक इक्वेशन मिलता है ऐसे करने से। देन वी कैन राइट, हम लिख सकते हैं, लास्ट पेज पे हमने लिखा था delta W is equals to delta U, मतलब ये जो फोर्स है ये फोर्स क्या करेगा, वर्क करेगा, और ये वर्क करके क्या करेगा, इस सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी को क्या करेगा, चेंज करेगा। सो वर्क किसने किया, इस D, delta W is equals to delta U को हम D W is equals to D U भी लिख सकते हैं माइक्रोफॉर्म में। सो हमने लिखा कि डी डब्ल्यू को क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं force into displacement, work done is nothing but force into displacement. Force कौन लगा रहा है, एफ, किसके ऊपर, ये ऑब्जेक्ट के ऊपर, और क्या कर रहा है उसका छोटा सा डिस्प्लेसमेंट डी एक्स कर रहा है, और उससे क्या हो रहा है कि इस बॉडी की जो पोटेंशियल एनर्जी वो क्या हो रही है, चेंज हो रही है, और चेंज क्या हो रही है, बेसिकली डिक्रीज हो रही है। तो हमने इसको माइनस साइन लगा दिया। So negative sign indicates potential energy of the system is decreasing, ठीक है। सो इस dx को हम यहाँ लेके आते हैं डिनोमिनेटर में। So we got the beautiful relation minus du upon dx, और यही तो हमें चाहिए था, फोर्स और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में रिलेशन। अब इसको रीड कैसे कर सकते हैं यार, इस रिलेशन को कैसे बता, बता सकते हैं हम, वेरी शॉर्ट, सो बात की एक बात क्या होगी इसकी, ठीक है। So when you apply a force on a body in a particular direction, so energy और specifically potential energy of the body is decreasing, that is delta U को नेगेटिव लिखा है, मतलब potential energy of the body is decreasing along the direction of displacement, along the direction of displacement मतलब dx। और बहुत ही साधारण भाषा में फोर्स लगाओगे पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज होगी in the direction of displacement. So we got a relation between force and potential energy. So इस टोटल टर्म को हम कुछ अलग भी नाम दे सकते हैं, that is decrease in potential energy along the displacement, in this case which is in x direction. अगर बॉडी वाई डायरेक्शन में चलती तो हम यहाँ पे dx की जगह पे dy लिखते। अगर बॉडी दोनों एक्सिस चलती, x भी और y भी, मतलब ऐसा चलती, तो हम इसको आगे चल के मैं बताऊंगा, हम इसको लिखेंगे du by dx plus minus du by dy।
ठीक है, चलो अब इसको वेक्टर फॉर्म में भी तो लिख सकते हैं ना, because force is a vector quantity. तो in vector form force is equals to minus d u by d x. ये कौन सी डायरेक्शन में लग रहा है फोर्स? हमने देखा कि वो अलोंग द एक्स डायरेक्शन लग रहा है, तो एक्स डायरेक्शन के लिए कौन सा यूनिट वेक्टर है? I cap. So minus d u by d x i cap लिखेंगे। वाई डायरेक्शन में अगर चेंज होगा तो उस फोर्स को लिखा जा सकता था minus d u by d y into j cap. ठीक है, so this is the concept. We arrived at a very beautiful formula, F is equals to minus d u by d x. ये हम अभी, अ, इंटेंसिवली यूज करेंगे कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करने।